नमस्का दोस्तों डीडी रेट के एक और एक्षन में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आलोक पार जो वीडियो लेकर आए हूँ वीडियो है मेजर साथ का मेजरली राइट उनका चैनल है लिंक दिया हुआ नीचे आप जाहिए उनको सब्सक्राइब करिए उनको सपोर्ट कर ही है कि इटली की जो पी-एम है जोर्जियो मिलोनी उन्होंने कांड तो किया है बहुत बड़ा कांड इनसेंस के अच्छे संस में अपने देश को बचाने के लिए अब देखें यह खबर में लगा रहा हूँ यह गल्फ एंसाइडर की खबर है मतलब मिडिल इस्ट की खबर है अखबार है हेट प्रीचर इमाम एक्सपेल्ड फ्रम इटली फॉर ग्लोरिफिकेशन ऑफ हमास एजे माठियस अदलब हमास को यह सपोर्ट कर रहा था अब इसके फोटो देख लिए जिए और यह पाकिस्तानी है यह जो है यह पाकिस्तानी है और यह 1995 से शायद वहाँ प कर रहा था तो इसकी जो घोषना की थी वह करने वारे हैं यह मैं लगा रहा हूँ मैथियो सल्वीैनी अंब देखें उनका ट्विटर इक मैहें अन्डल लगा दिया यह है डिप्थी प्राइम मिनिस्टर है और ministry of infrastructure and transport इटली के डिप्टी PM भी हैं और minister of infrastructure and transport है यह बड़ा portfolio है इनका इनके करीब 1.5 million followers हैं इस पर तो इन्होंने देखिए इन्होंने ट्वीट किया था इटालियन में किया था उसका translation नहीं पर लिखा हुआ है उन्होंने लिखा है we finally sent him home that's right और यह photo लगाई है उस मौला नहीं कि लिखा इमाम दी बुलेंगा इस पल्स हो मतलब बुलेंगा यह बुलेंगा में रहता था यह वहां के इमाम को इन्होंने निकाल दिया अब आगे इटालियन पढ़ने नहीं आती बस यह समझ में आ रहा है नो एड हमास पतान क्या लिखा है सो स्टेंग नो एड हमास मतलब भी रखता है कि हमास को सपोर्ट करने वाला था यह तो यह वहां के डिप्टी पीम ने ऐलान किया है और यह बहुत बड़ी घटना है क्योंकि जायर सी बात है कि पाकिस्तान के लिए मसल्मानों के लिए यह तरह से कहूं तो मैं सबक सिखने वाला है कि या तो पाकिस्तान में रहो या अपने अपने देश में रहो और दूसरे देश में जाओ तो फिर वहां का कानून तो मानना पड़ेगा वरना अगर तुमने हमास को सपोर्ट किया टर्रिस और्गनिजिश करोगे तो लाद तो खाओ अब इसको कोई बुरा का है बला करें उसे क्या मतलब मेरा घर है मुझे अपने घर को तो वह या करना ही है और मैं देखना हूं कि भारत में भी देरे देरे एक्स्रेमीजम बढ़ा रहा है तो इसका तो रास्ता निकालना पड़ेगा और रास्ता उसको बोला तो वापस जाओ पाकिस्तानी था एक्चुली ठीक है उसको जॉर्जिया मेलनी की सरकार ने बोलाए कि भगो यहां से पहली फुरसत में निकलो इटली से और उसका बोरिया विस्तर बांद के बलकुल और लात मार के उसको निकाल दिया क्यों निकाला और ऐसा क् व्यू बनता जा रहा है यॉर्प में, राइट, कि निकालो निकालो निकालो, ऐसी पार्टीज आ रही हैं पार में, स्ट्रीट पे लोग आ रहे हैं, यॉर्पियंज आप साड़क पे आ गए हैं, काफी टाइम तक तो यॉर्पियंज सो रखे थे, उनको बड़ा डर लगता बहुत पहले प्रिडिक कर चुका था दोस्तों उसको, मेरा एक आर्टिकल है, कैलिफ ओफ लंडन, वो मैंने लिखा था, दोहजार सेत्रह में, ठीक है, और तब ही मैंने लिखा था, कि ये प्रॉब्लम यूके में है, जितना मुझे दिखा, अब ये इटली वाला मामला मैं आ से, ये पहले तो चुप था, धीरे धीरे दोहजार तेईस से इसने जहर भरना शुरू कर दिया लोगों, ये राडिकल इसलामिस्ट आइडियोलोजी प्रोपोगेट करता था, एंटी वेस्टर्न, एंटी सेमिटिक, होमोफोबिक और एंटी फेमिनिस्ट रेटिरिक था इस ये कहता था कि जो स्टेट ने टैक्स तुमारे उपर लगाई, यानि कि इटली ने जो तुमारे उपर टैक्स लगाई है, तुम वो टैक्स मत दो इटली को। तुम इसराइलियों को सपोर्ट करते हो और इसने बोला कि अल्ला, अल्ला से इसने फर्याद करी, दूआ करी कि जो वेस्टर्न, पच्च्च्वी देश हैं, मगरिब की देश हैं, उनको बरबाद कर दो। और इसने हमास और हिजबल्ला की तारीफ भी करी, फिस जुल्फिक कर रहे हैं और ये बोला कि वो टेरिस्ट ग्रूप नहीं है, अन्टी सेमिटिस्म यानि की जूस के खिलाफ जो कोई भी काम होता, उसका अन्टी सेमिटिस्म बोलते हैं, मैं लूजली आपको ट्रांसलेट कर रहा हूं, कह रहा हैं, ऐसा कुछ होना ही नीचे, बेकार है, और इसने अमेरिका और इस्राइलीज को टेरिस्ट बताया, और बोला कि हमास, हेजबॉल्ला, सीरिया, एरान, यमिन, ये कभी सिविलियन्स को हाम नहीं करना चाते, और फिर इसने अल्ला से दुआ करी कि वेस्टन कंट्रीज पे, यो नो, कुन का बुरा हो जाए, डिस्ट्रॉ इसने बताता हूँ, फिर मैं आगे बताऊंगा इसको, मुझे तो एक बात ही समझ में नहीं आती, कि अगर आपको वेस्ट पसंद नहीं, अगर आपको पश्चम पसंद नहीं, तो जाते क्यों हो महाँ पे, और वही सेम, देखिए, रेडिकल इस्लामिस्ट है ना, उनका एक तरीका है काम करने का। प्रग बाग के वेस्रन कंट्रीज में जाने चाये कनेडा जा रहा है चाये अमेरिका जा रहा है चाये येरोके देश keeping अब 함 works go क्यों जाते हैं वहां पर भीक मागने से लिरुए कर काम करने से लिरीकर सब कुछ सुछ थम्में non-muslim में तैश्जों सारी सुख सुधाएं अपने बच्चों को पढ़ाने सब नॉन मुसलिम जश्मी चाहिए क्योंकि वहाँ पर बहतर चीज़ है और फिर उनी को गाली दो फिर कहो कि हम तुम्हारे उपर कबजा कर लेंगे और हम तुम्हारे उपर शर्यलो लगाएंगे कब तक को इस आएगा यार एक लिमिट होती है ने किसी चीज़ की भारत में भी यही करते हैं हर जगे एक ही तरीका एक तरीका है काम करने का ठीक है पहले आप जाओ कहीं पे किसी भी देश में और वहाँ पे जाके आप उस देश के समविधान को समझो और उसका फाइदा उठाओ और आप human rights का फाइदा उठाओ इसने क्या बोला जुलफिकार खान ने इमाम है ये कह रहा है western country खुद एक western country में रह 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 और कह रहा है कि जिस देश में तुम रह रह रहे हो यह वहाँ के muslims को बढ़का रहा है और बोल रहा भाईयों, जिस देश में तुम रह रहे हो, जिस मुलक में इटली में तुम रह रहे हो, जिसका तुम नमाख खा रहे हो, जहां पर तुम काम कर रहे हो, तुम इसको टैक्स मत दो, तुम बगावात कर दो अपने मुलक से, ये बढ़का रहा है, और जब इसको ये बोला कि हम तो मैं निकाल देंगे, तुमारे खिलाफ कानूनी करवाई होगी, तो जुल्फिकार खान ने सिंपल सी बात ये बोली है, कि ये तो फ्रीडम उस्पीच है, ये तो फ्रीडम उस्पीच है, आपका कॉंस्टुशन मुझे अलाव करता है, यही अगर मुस्लिम देश में होता न, यही अगर मुस्लिम देश में होता, सर्तन से जुदा, सर्तन से जुदा, तुम करके देखो ये, ये जितने भी ऐसे जुल्फिकार खान जैसे पगलेट हरकतें करते हैं, ये वेस्टन कंट्रीज में करते हैं दोस्तों, ये कभी मुस्लिम देशों में नहीं करते आप करके दिखा दो यह तो बहुत बड़ी बात कर रहा है पाकिस्तान अपने आपको डिमोक्रिसी कहता है जूटी सही जूटी ही सही पाकिस्तान अपने आपको डिमोक्रिसी कहता है आप पाकिस्तान में करके दिखा दो ISI आपको उठा के ले जाएगी काली वीगो आएगी बैठा के ले जाएगी चार दन के बाद छोड़ेगी चार दन के बाद आप ऐसे मुस्कुराते वे निकलेंगे सॉफ्ट्वर अपडेटेड आपका होगा वह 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 आप कहेंगे पाकिस्तान जैसी कोई जगे ही नहीं ISI के पास है खास इंस्ट्रूमेंट्स जिससे वो सॉफ्ट्वर अपडेट करते हैं आप साओधी रेविय में जाके देखे ये सारी की सारी ना ये रैडिकल इस्लामिस्ट पॉलिटिक्स है दोस्तों इसको समझने की जरुवत है आप कहीं पे भी देखना भारत में भी आप देखेंगे कि रैडिकल इस्लामिस्ट मैं मुसल्मानों की बात नहीं कर रहा है आप मैं रैडिकल इस्लामिस्ट की बात कर रहा हूँ इनका गठ जोड लेफ्ट के साथ रहता है वामपंतियों के साथ वामपंति भी इतने गधे हैं में लेफ्ट के साथ कोई गड़ जोड़ा है, वहाँ पे लेफ्ट है ही नहीं, मुसलिम देश में लेफ्ट हो जाए, वो पन अपने ही नहीं देते, सरतन से जुदा, स्ट्रेट अवे, और कॉम्मिनिस्ट कंट्री में, इसलाम को नहीं पन अपने देते, चाइना देखिए, शिंग्जियंग प्रोविंस में, पंदरा सो मस्जिद हैं तोड़ दी हैं उन्होंने, क्या बोलके कि मस्जिद में गुंबद है, कहाँ गुंबद तो चाइना का अर्किटेक्ट्चर ही नहीं, आप दिमाग देखिए इनका, चाइनीज का, चाइनीज कहरें कि तुम्हारा मस्जिद, मस्जिद के उपर गुंबद ओं गोल, उसने बोला, ये तो चाइनीज है निये, कहाँ साब अरब से आया है। कहरें नहीं, चाइना में बनाओगे, तो हमारे षाठाबसे बनाओगे है। चाइनीज ने कुराण चैंज कर दी, हिनसे बोला के कुराण के अंदर कोई चाइनीज आदमी तो ही नी किसी चाइनीज आदमी की तो कहानीज मेँ लिए च 오늘도 उगान करें नहीं कि इसमें एक भी चाइनीज नहीं अ तुम रहरे हो चाइना में, खारे हो चाइना में इसमें कोई चाइनीस करेक्टर नहीं है चेंज करो, उन्होंने पूरी कुर्रान इड़ित कर दिए अपने हिसाब से अब उसमें चार पाइनीस करेक्टर ड 27th टॉचा है इमामों से हम सुर हराम है नाचना गाना हराम है शराब हराम है तो चाइनीज कॉमिनिस पार्टी ने एक खटा कर रहा है इमामा को बोला कि ठीक है तुम आले हम दावत कर रहे हैं तो आए दोले दोले दावत में शराब थी और सुर था पहले बोला इमाम साथ और कई सो इमाम मतलब ऐसा नहीं कि एक दो कई सो इमाम पहले ये सामने सुरप इसको ख़़ो कर नहीं खाएंगे कर नहीं खाओगे तो फिर इस दुनिया से जाओगे तो इमाम ने बोला शौक से खाएंगे खाया टाइट भी कर दिया इनको समझें टाइट टाइट भी कर दिया और फिर बोला नाचो ये फोटो है नाचते हुए इमाम की दोस्तों ये भी गलत है जो चाइना कर रहा है जो चाइना कर रहा है ये भी गलत है नहीं करना चाहिए लेकिन ये जो इमाम कर रहा है ना वहाँ पर इस जैसे इमाम जो इटली में कर रहे हैं ये भी जलत है आप एक शरीफ लोगों का फाइदा उठा रहे हैं आपको नहीं पसंदे वेस्ट आप मत आते क्यों मुझे ये समझ में नहीं आता अच तक पाकिस्तान में तुम करते जहर पहलाते तुम्हारे जैसे जाकरनाइक टाइप के छोटे तुम उर्दू स्पीकिंग जाकरनाइक बन जाते तुम गंद मचाते वहाँ पर अपना पाकिस्तान में वहाँ पर इतना मचा हुआ है तुम भी मचा लेते नहीं इनको जाना है western countries फिर वहाँ पर फसाद करना है और जब वो निकालेंगे वहाँ से एक्षिन लेंगे फिर आपको victim card play करना है फिर आपको constitution का हवाला देना है ये सारे drama करना है boss अब west जाग चुका है अब एक-एक करके चुन-चुन करके वो लोग deport कर रहे हैं और उनकी police action ले रही है ये जो आज तक चलता चला गया न अब नहीं चले गए और बिल्कुल सही बात है बिल्कुल सही बात है और ये चलेगा नहीं और हर जगह से लात पढ़नी तय है और लात पढ़नी भी चाहिए मुसल्मानों को ये समझना होगा कि देखो दूसरे के country में जा रहे हो तो पजामे में रहना सीखो वरना पजामे से बाहर निकाल कर दोड़ाया जाएगा और वही हो रहा है क्या किसी मुसलिम देश में कोई दूसरे religion का बंदा आकर जो ये सारे काम ये लोग करते हैं अगर वो करना शुरू करते करना शुरू करते मैं कहता हूँ पाकिस्तान की ही मैं एक्जामपल लेता हूँ BLA है कोई दूसरे देश का बंदा आकर जो नौन मुसलिम है वो आकर वहाँ पर BLA को सपोर्ट करना शुरू करे BLA के लिए फंड से कठा करे पाकिस्तान में आकर क्या पाकिस्तान की सरकार उसको छोड़ देगी क्या पाकिस्तान की एजन्सी उसको छोड़ देगी क्या पाकिस्तान के लोग उसे अच्छे नजर से देखेंगे नहीं देखेंगे न तो यही काम आप इटली में जाकर करोगे, आप हमास को सपोर्ट करोगे, हमास के लिए फंडिंग ही कठा करोगे, हमास की तारीफे करनी शुरू कर दोगे तो इटली गवर्मेंट आपको क्यों बरदाश करे यार वो तो अच्छा है कि इटली में एक सेकुलर सरकार है, उसने सिर्फ डिपोर्ट किया है यही काम अगर पाकिसान में हो रहा होता, तो पाकिसान में लिंचिंग हो जाती ना भाई आजाए खासकर मुसल्मानों को बाकियों को मैं चेताउनी के लिए ये एक्जाम्पल दे रहा हूँ अब देखिए ये अख़बार लिखता है स्विट्जर लेंड की खबर है नीचे फोटो भी लगी है उसमें आपको देख रहा होगा गोलियों के निशान है या पाता नी जो भी है जिसके छेद के निशान है जीस और मैरी की तस्वीर है और ये स्विट्जर लेंड की बात है लिखा है सनीजा अमेटी इस बोस्नियन मुसलिम और वहां की पार्टी से संबन्दी थे देखिए जियूरिक ग्रीन लिबरल पार्टी जी यल पी उसकी ये नेता है मतलब आपने स्विट्जर लेंड के सम्विधान का फायदा उठाया आप वहां के लिबरल होने का फायदा उठाया आपने आप नेता बन गई, आप वहाँ की पार्टी में शामिल हो गई और इन्हों ने इंस्टाग्राम पर फोटो पब्लिश की एक शूटिंग एकसरसाईज की जिसमें इमेज लगी थी मेरी और जीसस की अब आप बताईए कि कोई क्रिश्चन अगर इसको देखेगा उसके दिमाग में क्या आएगा आप इंसर्ट कर रहे हो मेरी और जीसस की क्या ये एकसप्टबल है और क्या अगर ऐसा इसलाम धर्म सरे लिलेटिव किसी आदमी की या किसी किसी के साथ ऐसा करे तो आपको गुस्सा आता है कि नहीं आता है आप उसको बुरा कहते हो लेकिन यहाँ पर ये काम हो रहा है ये मुसल्मान कर रहे हैं तो जी हमारा हक है आगे उस खबर में आता है कि जब मैडम पर प्रेशर बढ़ा जब लोगों ने घेर लिया तो she apologized for the action and deleted the post उन्होंने माफी मांगी और post को फॉर्म से डिलीट कर दिया और कहती है कि आप पॉलिटिशियन है आपको ये बात समझ में नहीं आ रही है कि आपने जीसेस और मैरी की photo post की है और वो भी shooting exercise वाली आपको ये बात समझें नहीं आप बच्ची है आप बच्ची है आप बेवकूफ हैं आप अनपढ़ हैं आप जाहिल हैं यानि कि आपने प्रोगेट किया और जब लोग ज़ादा प्रोगेट हो गए आपको लगा कि यार कहीं हमें भी डिपोर्ट न कर दिया जाए तो आपने फट से माफी मांगती हूँ जी sorry गलती होगी आप बताईए प्रोफेट मुहमद की जिन लोगों ने cartoon बनाये थे क्या हुआ उनका मुसल्मानों ने मार डाला उने आप तो बरदाश नहीं करते आपके religion पर कोई सवाल उठाए तो लेकिन जब दूसरे religion पर आप सवाल उठाए तो आप माफी मांग के आप काम चलाना चाहती है यह है फर्क जो आप लोग यह दोगलापन दिखाते है ठीक है उसके बाद जिस पार्टी में जो यह महिला है मुसल्मान महिला बोस्निया की उसके प्रेजिडेंट ने जो जग ग्रोसन है उन्होंने कहा कि मैं इसको सपोर्ट नहीं करता और यह संजिया अमेती का जो बेहवियर यह अनएकसेप्टबल है यह स्विकार नहीं किया जा सकता और इट वाज़ डेलिबरेट प्रोवकेशन यह जान बूज कर किया गया उकसाने का काम है इसका मतलब यह हुआ कि जो जीलपी है वो कहरे कि इसके बदले कारवाई होगी और फिर नीचे डिटेल दिया है संजिया अमेती is a Bosnian Muslim whose family came to Switzerland as refugees in 1995 अब आप समझे रहे हैं आज से 30 साल पहले इनकी family आई शायद वहीं पली बड़ी वहीं पर हुआ लेकिन उसको सिक्षा क्या मिली टीचिंग क्या मिली वो नफरत की टीचिंग मिली जिसका उसने मुझारा किया है यह हो गई पहली वज़ा ठीक है अब आता हूं में एक दूसरी भी ख़बर है इस्लामिस क्लेरिक फंडरेजिंग तो कनवर्ट रिमोट स्कॉटिश आईलेंड इंटो मुस्लिम होमलेंड अब देखिए जी कॉंट्रोवर्शल रेडिकल इस्लामिस प्रीचर शेख यासिर अलहबीब यह प्लान कर रहे थे स्कॉट लेंड में एक जमीन खरीदने की और डेवलप करने के लिए डेवलप एस सेफ हैवन फर मुस्लिम फर अनाउट दे वर्ड कि मतलब मुसल्मान जो कुछ भी करें मैं उसके लिए जगा बनाता हूँ वो वहाँ पर आ जाएंगे और उसके पूरी मिल्कियत मेरी होगी तो महाँ पर सिर्फ मेरा राज चलेगा अब आप ये बताईए कि क्या ऐसी हरकते बरदाश्ट की जाएंगी ऐसी हरकते बरदाश्ट की जाएंगी मैं पाकिस्तान का ही एक्जामपल लेता हूँ क्या पाकिस्तान में कोई बंदा आए पहली ख़बर के मताबिक और इस्लामिक जो भी बड़ा नाम है उसके खलाफ बाते करे उसके खलाफ फोटो पोस्ट कर दे और ये शूटिंग करते हुए फोटो पोस्ट कर दे उसमें शूटिंग एक्सरसाइज वाली है क्या पाकिस्तान की सरकार पाकिस्तान की जंता उसे छोड़ेगी जान से मार देगी क्या पाकिस्तान के भीतर आकर एक बड़ी जमीन खरीद कर वहाँ पर कोई कहे कि मैं नौन-Muslims को यहाँ पर बसाओंगा और जो उनके खिलाफ होगा उसब हम यहाँ पर करेंगा और यहाँ पर शरिया कानून चलेगा यहाँ पर और कोई कानून नहीं चलेगा तो यह इरोप से भगाये जा रहे हो इन सब हरकतों के वज़े से भगाये जा रहे हो अपनी हरकते बंद करो वरना वापस वही घुसा दिये जाओगे जहां से निकल कर आये हो पाकिसानी पाकिसान मा आएंगा, बंगला देशी बंगला देश मा आएंगा भारत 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 के मुसलमान अगर सपोर्ट कर रहा है, तो फिर भारत भारत भिजे आईगे कहीं जगा नहीं मिलेगी, West में कहीं कोई country आपको एंट्री नहीं देगी इन सब हरकतों की वह जThere और अगर आप इन हरकतों को जैज ठ्रहर आते हो तो फिर आप लोग के साथ जो हो रहा है वो अच्छा होगा और अभी तो डीपूर्ट किये जा रहा हो शुकर मनाओ कि आपको मारा नहीं जा रहा है वहापे ठोका नहीं जा रहा हो आने वाले दो-चार सालों में पांस सालों में आपको ये ख़बर मिल जाएगी डिबूट अबूट करने का जंजट नहीं ये सीधर निप्टा डालो और ये होगा इस बात की गरंटी देता हो मैं होगा एकाज जगह हो भी रहा है अगर आप लोगों को लॉग के हिसाब से नहीं चलना है तो आप अपने अपने घरों में रहो और जाना भी है तो मुस्लिम कंट्रीज में जाओ भई किसले रोकाया तुम्हे तो ये ता ग्यान बूस्टर डोस इसको फेलाई है ज़रा लोगों तक जानकारी पहुँचना बहुत ज़रूरी जल्दे बिलता हूँ एक और ने वीडियो के साथ नमस्कार जाहिए तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना मुझसे कोई सवाल पूछना तो fan call पर आप मुझसे connect हो सकते हैं fan call में ये सोविदा है कि आप अपने हिसाब से मुझसे स्लोट बूक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है लेकिन ये ही बता दूँ कि य Ellis 및 झाल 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 झाल